غدا غرة रमज़ान المبارك.
सऊदी अरब में रमजान का चाँद दिख गया है। ऐसे में सऊदी अरब में कल यानी 11 मार्च से रमजान की शुरुआत होने वाली है। भारत में 12 मार्च से रोजे रखे जाएंगे।
وبهذه المناسبة آه، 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 نبارك للقيادة الحكيمة في هذه البلاد المباركة خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين والشعب السعودي الكريم وكذلك الأمة العربية والإسلامية.
आमतौर पर रमजान का चाँद सबसे पहले सऊदी अरब में दिखता है, जिसके एक दिन बाद भारत के कुछ हिस्सों के साथ-साथ कुछ पश्चिमी देशों में देखा जाता है। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अन्य देशों में चाँद एक ही दिन देखा जाता है।
كل عام وهم في خير وإلى خير بحول الله وتوفيقه.
रमजान 2024 का चाँद आज रात यानी 10 मार्च 2024 को दुनिया के कुछ हिस्सों में देखे जाने की उम्मीद थी, जिसके बाद सऊदी अरब में रमजान 2024 का चाँद देखा गया है।
أعود إليك عبد الله أكبر.
इसलिए सऊदी में पवित्र रमजान का पहला रोजा सोमवार 11 मार्च 2024 है। सभी मस्जिदों में तरावीह होगी। सऊदी अरब में चाँद देखने के लिए टेक्नोलॉजी को बड़े स्तर पर इस्तेमाल किया जाता है। जगह-जगह बड़ी-बड़ी दूरबीन लगाई जाती है और इसके अलावा रेगिस्तानी इलाकों का भी सहारा लिया जाता है।
غدا غرة रमज़ान المبارك. وبهذه المناسبة آه، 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 نبارك للقيادة الحكيمة في هذه البلاد المباركة خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين والشعب السعودي الكريم وكذلك الأمة العربية والإسلامية.
सऊदी अरब की धार्मिक मिनिस्ट्री ने रमजान के चाँद के देखे जाने की तस्दीक की है। हिंदुस्तान में रमजान के शुरू होने की मंगल से पूरी उम्मीद है, अब तक ऐसा होता रहा है। सऊदी अरब में रमजान रोजा की शुरुआत के अगले दिन से हिंदुस्तान और पाकिस्तान और दूसरे देशों में रमजान का चाँद दिखाई दे जाता है।
كل عام وهم في خير وإلى خير بحول الله وتوفيقه. أعود إليك عبد الله أكبر.
कभी-कभी ऐसा भी हुआ है, एक दिन के बाद चाँद दिखाई देता है और एक दिन के बाद रमजान की शुरुआत होती है।